Welcome guys, welcome to the most awaited setup tour. मैं जानता हूँ कि आप इस pc setup का वेट बिल्कुल भी नहीं कर रहे थे, बट मैं सेटअप का वेट काफ़ी दिनों से, एक्चुअली काफ़ी महीनों से कर रहा था और फाइनली मेरा जो ड्रीम pc setup है वो यहाँ पर कंप्लीट हो गया है। तो आज की वीडियो में आप लोगों को दिखाने वाला हूँ कि मैं अपने सेटअप में क्या कुछ चीज़ें यूज़ करता हूँ, कौन कौन से पेरिफेरल्स, कौन कौन से कंपोनेंट्स यूज़ करता हूँ और क्या कुछ मेरे को परफॉर्मेंस इस pc setup से मिल जाता है। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, एंड तक जरूर से देखना। तो बिना देरी के चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइज, अभी तो मैंने आप लोगों को दिखा दिया कि मेरा सेटअप यहाँ पे किस तरह से दिखता है और अभी मैं आप लोगों को बताऊंगा कि मैं कौन-कौन से यहाँ पे पेरिफेरल्स और कौन-कौन से यहाँ पे कंपोनेंट्स को यूज़ करता हूँ। तो शुरुआत करते हैं अपने पीसी से। सो गाइज, ये जो कैबिनेट है वो Ant Esports का आइस फाइव इलेवन एम टी है, जिसके बारे में ऑलरेडी मैंने एक रिव्यू वीडियो बनाया है। तो अगर आप लोग को ये वाला कैबिनेट लेना होगा ना तो वीडियो को एक बार जरूर से चेकआउट कर लेना, ठीक है। कैबिनेट देखने में बहुत ज़्यादा अच्छा है और इसके फीचर्स भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। तो इस कैबिनेट के अंदर मैं यूज़ कर रहा हूँ एक मदरबोर्ड जो कि यहाँ पे कंसिस्टेंट का है और यहाँ पे जो प्रोसेसर यूज़ कर रहा हूँ वो है आपका इंटेल का आई फाइव का third generation three four seven zero S, इसका मॉडल नंबर है। और यहाँ पे मैं आठ जी बी की यहाँ पे रैम यूज़ कर रहा हूँ, जिसकी चार चार जी बी की दो स्टिक्स लगा रखी हैं। और ये जो फ़ैन है मेरा, ये सी पी यू कूलर, ये आपका Thermaltake का आता है यू एक्स हंड्रेड, जो कि मुझे उस टाइम पे पड़ा था बारह सौ रुपीज़ का और अभी भी इसकी प्राइस बारह तेरह सौ के अंदर में ही आप लोगों को मिल जाएगी, ठीक है। और यहाँ पर जो ग्राफिक्स कार्ड मैं यूज़ कर रहा हूँ वो यहाँ पे जी टी सेवन टेन है, एनवीडिया का जी टी सेवन टेन। तो अभी आप में से काफ़ी सारे लोग सोच रहे होंगे कि मैंने इस पीसी बिल्ड के साथ जी टी सेवन टेन जैसा ग्राफिक्स कार्ड क्यों लगाया है, जबकि इस पीसी बिल्ड के साथ मैं एक अच्छा ग्राफिक्स कार्ड लगा सकता था। तो इसके पीछे कई सारे रीजंस हैं। इसके रिलेटेड एक मैंने डेडिकेटेड वीडियो बनाया जहां पे बताया है कि 2021 में भी आप एक जी टी सेवन टेन जैसा ग्राफिक्स कार्ड ले सकते हो अगर आपको ये काम करना है तो, ठीक है। तो उस वीडियो का लिंक मैं आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उस वीडियो को एक बार जरूर से चेकआउट कर लेना। काफ़ी अच्छा मैंने वहाँ पे एक्सप्लेन किया कि किन किन लोगों को जो है जी टी सेवन टेन जैसा ग्राफिक्स कार्ड लेना चाहिए 2021 में भी। तो बात करें इसके पावर सप्लाई की, तो Corsair का सी वी फोर फिफ्टी जो कि साढ़े चार सौ वाट का पावर सप्लाई है उसको यूज़ करता हूँ। और अगर आप भी एक gaming pc बिल्ड कर रहे हो तो आपको उसके साथ एक अच्छा वेल नोन ब्रांड का ही PSU use करना चाहिए।
तो गाइज अब बात करें यहाँ पे मॉनिटर्स की, तो जैसा कि आप देख सकते हो कि मैं यहाँ पे जो है Triple monitor setup use कर रहा हूँ, यानी कि तीन मॉनिटर्स यूज़ कर रहा हूँ और तीनों ही मॉनिटर्स यहाँ पे एसर का जो सब ब्रांड है ओपन उसकी तरफ से आते हैं और ये 24 इंच का तीनों ही मॉनिटर है, ठीक है। और इसके रिलेटेड मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया है जहाँ पे आप लोग को बताया है कि इस मॉनिटर में क्या कुछ आपको फीचर्स मिल जाते हैं और ये काफ़ी मतलब बजट मॉनिटर है, आप लोग ले सकते हो, ठीक है। तो इस वीडियो को आप लोग जरूर से देख लेना, डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इस मॉनिटर के बारे में मैंने आपको फुल एक्सप्लेन किया है कि क्या कुछ आप लोग को यहाँ पे फीचर्स मिल जाता है इस मॉनिटर में। तो यहाँ पर बात करें कीबोर्ड और माउस की, तो यहाँ पे Zebronics का जो Transformer combo है उसका जो मैं कीबोर्ड माउस यूज़ कर रहा हूँ और साथ में यह जो mouse pad extended mouse pad है इसको मैंने यहाँ पे फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था, ठीक है। सो गाइस उसके बाद देख सकते हो ये जो मैं डेस्क यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ ये कितनी बड़ी डेस्क है, मेरा पूरा रूम यहाँ पे कवर हो जाता है एक साइड। तो ये डेस्क मैंने यहाँ पे ऑर्डर दे के बनवाया था, तो आप लोग को भी ऐसा कुछ डेस्क बनाना होगा तो फर्नीचर शॉप पे जाके बनवा सकते हो, कस्टम टेबल एक्चुअली, ठीक है। सो गाइज आप इस साइड में देख सकते हो कि इस साइड में यहाँ पे मेरे पास एक रैक है जहाँ पे मैंने काफ़ी सारी चीज़ें रखी हुई हैं। जैसे कि आप देख सकते हो जितने भी सारे बॉक्सेस हैं वो मैंने यहाँ पे रख दिए हैं। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो Corsair का जो पावर सप्लाई है उसका बॉक्स है और भी कई सारे बॉक्सेस यहाँ पे लगा के रखे हैं। और यहाँ पे है थॉर का हथौड़ा और यहाँ पे कैप्टन अमेरिका की शील्ड, तो काफ़ी कुछ चीज़ें मैंने यहाँ पे रखी हुई हैं। तो गाइज अभी मैं आप लोगों को कुछ बिहाइंड द सीन्स चीज़ें दिखाने वाला हूँ यहाँ पर। तो मॉनिटर के पीछे आप देख सकते हो कि यहाँ पे मैंने एक जो है स्पीकर को लटका के रखा है। एक्चुअली यहाँ पे नीचे इसको रख सकता था, बट मैं चाहता था कि जो स्पीकर है वो दिखे ना और नीचे रखता तो थोड़ा सा लुक ख़राब होता है, इसलिए मैंने इसको यहाँ पे लटका के रख दिया है। और उसके साथ देख सकते हो यहाँ पे मैंने RGB जो स्ट्रिप है उसको भी यहाँ पर लगाया हुआ है, जो कि पीछे अच्छा सा लुक देती है। मैं उसको आपको ऑन करके दिखाता हूँ। तो ये रहा इसका रिमोट और इसका जो सेंसर है, इस लाइट का जो सेंसर है वो एक्चुअली मॉनिटर के पीछे यहाँ पे नीचे में है, तो हमें यहाँ पे दिखाना पड़ता है, उसके बाद इसको ऑन करना पड़ता है। तो देख सकते हो ये ऑन हो गया है और आप लोगों को दिखाता हूँ कि ये पीछे से एक्चुअली किस तरह का दिखता है। तो आप देख सकते हो ये कुछ दिखने में इस तरह लगता है। तो इसके रिलेटेड भी एक वीडियो जल्दी आने वाला है, मैं आपको उसमें अनबॉक्सिंग दिखाऊंगा और क्या कुछ इसमें फीचर्स दिया गया उसके बारे में भी बताऊंगा। तो गाइज अभी बात करते हैं इन हेक्सागोन पैनल्स की, जो कि मैंने यहाँ पे खुद बनाया है। आप देख सकते हो ये जो है मैंने पेपर से बनाया हुआ है, बस पेपर को काट के यहाँ पे मैंने चिपका दिया है, ठीक है। बट यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे कुछ खाली खाली हमें लग रहा है, ठीक है। और गाइज ये खाली खाली इसलिए लग रहा है ना बिकॉज आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करोगे तो क्या होगा कि हमारे एक लाख सब्सक्राइबर्स कंप्लीट होंगे, एक लाख सब्सक्राइबर्स कंप्लीट होंगे तो हमें सिल्वर प्ले बटन मिलेगा, जिसको कि मैं लगाऊंगा यहाँ पर, जिससे कि हमारा सेटअप जो है पूरा कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो आज की वीडियो में मैंने आप लोगों को जितने भी सारे यहाँ पे पेरिफेरल्स बताया है, जितने भी सारे यहाँ पे आप लोगों को कंपोनेंट्स दिखाए हैं, उन सभी के लिए मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया हुआ है अपने चैनल पे, तो उन सभी वीडियोस को जाके वॉच कर लेना। और आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा वो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर से बताना, और वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक भी कर देना। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में
ऐसे ही कुछ इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।